असलाम नेकम फ्रेंड वेलकम टू एट होम चैनल आज एट होम पर हम गुलाब जामन की रस्पी बनाएंगे गुलाब जामन गर्मे बनाना तो असा डिफिकल्ट है लेकिन अगर आप चोटे-चोटे टिप्स फॉलो करो तो आप इसको इजीली बना सकते हो गुलाब जामन बनाने के लिए मुझे चाहिए होगी आती प्याली सुजी, टू स्पून मैधा, वान एक, एक प्याली चीनी और साथ पे मैने दो इलाचिया ले लिया हैं, टू स्पून मिल्क पाउडर, वन ग्लास मिल्क, वन फॉर्थ स्पून ओफ बेकिंग पाउडर, वन इसका कलर चाहिए, इससे यह है कि इसका जो कच्छा बना भी ज़रा खत्म हो जाएगा, अब मिल्क में एक डाल के इसको बीट कर लें, इसमें आप आईसा-ईसा से मिल्क आट करते जाएं और इसको हिलाते जाएं, वन स्पून इसमें शुगर आट कर दें और इसको हिलाते कैट इसमें मिल्क डाला था होड़ पूरी तरह से बजोव रूप हो चका है अब में इसको की से बड़ते में झाल के तरिंडा कर लूंगी को ऊससे इमाट सुगर बना दूंगी इसका बना दो गाइव और इसका इसका ए्ट दूना दूब गी तो ठंडी हो चुकिए अब मैं इसमें मिल्क पाउडर, बेकिंग पाउडर, साथ ही देसी गी डालके इसको हाथ से आप मस्कल लें अब सॉफ्ट से ये टोर एडी हो गई है और आप इसको इससां से थोड़ा सा लें और इसकी गोलिया बना लें ये देखिए पॉल इससां से भी को राउंड होनी चाहिए और इसमें कोई क्रैक ना हो ये देखिए अब मैंने ये एक ओवल शेप का बना लिया और साथ ही अब मैं एक और स्क्यूर शेप का भी आपको बना कर दिखाती हूँ अब मैं ये एक स्क्यूर शेप का बना कर दिखा अब मैं एक एक कर्केस मेज़ा से डाल दूंगी गुलाब जामन और इसको लाइट ब्राउं कर लो कि देखे इस तरह से कुछ गॉल्डन कलर के हो गया है लिखिंग्स को मैं जरा मसीद जो है वो फ्राइ कर लो अब लोटवा ऐखे रचाला अ रचाल बन चुक है गॉल्डन हो गया में इसको निकाल रूगी ौशी सांटबरे जो रेड़ी हो चुक है और मैं इसको डाल दूगी इस को दाल से यह ने खुए ले लिए और अब मैं गुलाब जामन में इस खुए की जो है वो फिलिंग कर दूंगी मज़ेदा गुलाब जामन रेडी हैं आप इसको गर में बनाएं और मुझे अपने कमेंट्स में बताएं कि आपको यह गुलाब जामन कैसे लगे तैंक यू फो वाचिंग दे वीडियो